जान लेते हैं कि खबरों के दम पर किन स्टॉक सेक्टर्स में दिखेगा एक्शन, कौन कौन से नंबर्स आए हैं और कौन कौन सी अर्निंग रिपोर्ट्स आने वाली है। पूरी डिटेल लेकर अरमान हमारे साथ जुड़ चुके हैं। अरमान, मॉर्निंग। पहले तो बताइए कि कौन कौन से नंबर्स आए हैं, कंपनियों ने कैसा प्रदर्शन किया है।
बिल्कुल, गुड मॉर्निंग। कई सारे नतीजे आए हैं जिसमें सबसे पहले अगर आप बात करें एक्सिस बैंक के नतीजे हैं। यहाँ पर जो हमारा अनुमान था उससे थोड़े से अगर आप देखेंगे थोड़े से उससे नीचे आते हुए दिखे हैं। एनआई लगभग 27 परसेंट के आसपास बढ़कर आई है। मुनाफा भी आप देखेंगे 40 परसेंट के आसपास जो है बढ़ता हुआ दिखा है, पर प्रोविजंस देखेंगे वो तीन गुना जो है यहाँ पर होते हुए दिखे हैं। कासा रेशियो की बात करें वो लगभग अगर आप देखें थोड़ा बहुत इंप्रूव हो गया है। आरईसी आपको नतीजे बढ़िया दिख कंपेरेटिवली अगर आप देखें ओवरऑल जहाँ यहाँ पर अगर आप नतीजे एनआईआई जो है वो लगभग अगर आप देखें नौ परसेंट गिर कर आई है। मुनाफे की बात करें वो इक्कीस परसेंट बढ़कर आया और सैंक्शन सैंक्शंस जो लगाए हैं सैंक्शंस जो हैं वहाँ पर जितने सैंक्शंस उन्होंने करे हैं वो लगभग फोर्टी फिफ्टी टू परसेंट के आसपास की आपको ग्रोथ दिख रही है। डॉक्टर रेड्डीज़ यहाँ पे आपको बढ़िया नंबर्स दिख रहे हैं। आय लगभग उनतीस परसेंट बढ़कर आई है। मार्जिन्स में आपको इंप्रूवमेंट है सेवनटीन पॉइंट सेवन परसेंट से बढ़कर तीस परसेंट के आसपास मार्जिन आते हुए दिखे हैं, जो अनुमान छब्बीस परसेंट का था। Tata consumer products in line नतीजे हैं, आय लगभग 12 परसेंट बढ़ी है। मार्जिन्स में आपको इंप्रूवमेंट दिखेगा 13.7 परसेंट से 14.6 परसेंट पर आते हुए दिखे हैं। टेक महिंद्रा जो अनुमान था उससे कमज़ोर नतीजे आपको दिख रहे हैं, आय लगभग 4 परसेंट के आसपास गिर कर आई है। मार्जिन्स भी अगर आप देखें तो 9.6 परसेंट से गिरकर 6.8 परसेंट पर आते हुए दिखे हैं, जो कि अनुमान 10.3 परसेंट के आसपास का था। कोलगेट की बात करें तो आय लगभग 11 परसेंट बढ़कर आई है। मार्जिन जो है वो 27 परसेंट से बढ़कर लगभग 31.6 परसेंट के आसपास जो है वहाँ पर आते हुए दिखे हैं, जो कि अनुमान है उससे थोड़ा बेहतर आए हैं। और ओरेकल फाइनेंशियल सर्विसेज की बात करें तो यहाँ पर आय लगभग फ्लैट रही है, लगभग जीरो पॉइंट सिक्स परसेंट कम होकर आई है। और मार्जिन्स की बात करें तो मार्जिन्स में भी गिरावट है, 43 परसेंट से गिरकर 41.2 परसेंट पर आते हुए दिखे।
ऑलराइट, चलिए ये वो नंबर्स रहे जो कल आते हुए दिखाई दिए हैं, आज इनका इंपैक्ट हमें market में नजर आएगा। अच्छा अरमान, आज कौन से नंबर्स आने हैं, ट्रिगर्स कौन से महत्वपूर्ण हैं?
बिल्कुल, आज भी कई सारे नतीजे हैं जिसमें अगर आप बात करें सबसे पहले Nifty में बजाज फिनसर्व, नेस्ले के नतीजे हैं, एफएनओ में Bharat electronics, Coromandel, Indus tower, Intellect design, Birla soft और लिस्ट जो अगर आप देखें काफ़ी लंबी है। इंटेलेक्ट डिजाइन अरीना या इनका जो एफएनओ में है आखिरी दिन होगा। पिरामल फार्मा बोर्ड बैठक में राइट इशू के टर्म्स पर विचार किया जाएगा। आईपीओ के हिसाब से नेटवेब्स टेक्नोलॉजी इनकी आईपीओ की लिस्टिंग होने वाली है। एक्स डेट है हीरो मोटो, अल्ट्राटेक, दीपक नाइट्राइट और पिडिलाइट इंडस्ट्रीज में, जहां पर डिविडेंड्स की जो है ये एक्स डेट होती हुई दिखेगी और एक्स डेट रिकॉर्ड डेट है सारेगामा इंडिया में, जहां पर डी मर्जर सारेगामा इंडिया और जो डीजी ड्राइव डिस्ट्रीब्यूशन है वहां पर उनके लिए एक्स डेट होती हुई दिखेगी। बीएसई इंडाइसेस के चेंजेस में बीएसई 500 सारेगामा जो है ड्रॉप हो जाएगा और डेटा पैटर्न से वो ऐड होता हुआ दिखेगा। यथार्थ हॉस्पिटल आईपीओ अपडेट के हिसाब से अगर आप देखें तो कुल सब्सक्रिप्शन देखेंगे लगभग 1.1 टाइम्स होता हुआ दिखा है, जिसमें अगर रिटेल का हिस्सा देखेंगे 1.3 टाइम्स और क्यूआईबी का अगर आप हिस्सा देखेंगे लगभग 26 परसेंट के आसपास बढ़ता हुआ दिखा है। खबरों के हिसाब से आरवीएनएल रेल विकास निगम लिमिटेड यहाँ पे सरकार ओएफएस के जरिए जो है लगभग 3.4 परसेंट हिस्सेदारी बेचेगी और उसके साथ ऑप्शन ये भी है कि ग्रीन शू ऑप्शन के तहत वो लगभग 1.962 परसेंट के आसपास हिस्सेदारी और अतिरिक्त बेच सकती है। जो ओएफएस का प्राइस रखा गया है वो 119 रखा गया है, जो कि मौजूदा भाव अगर आप देखेंगे उससे 11.4 परसेंट डिस्काउंट पर है। आज आज अगर आप देखेंगे नॉन रिटेल इन्वेस्टर्स के लिए खुलेगा और कल की बात करें तो कल वो रिटेल इन्वेस्टर्स के लिए खुलेगा। Reliance Industries, H D F C, A M C, U T I M C और सारी ए एम सी कंपनीज पर आपको ध्यान रखना है, क्योंकि जियो फाइनेंशियल ब्लैक रॉक जेवी बनाएंगे और भारत में असेट मैनेजमेंट के लिए जो है जॉइंट वेंचर वो करेंगे। Mahindra and Mahindra financial services और आरबीएल बैंक, यहाँ पर ध्यान रखना है कि कंपनी की जो होल्डिंग कंपनी है एम एंड एम ने कल सर्कुलर में अधिकरण की जानकारी दी है। उन्होंने कहा है कि M M N Mahindra and Mahindra ने आरबीएल बैंक में लगभग 3.53 परसेंट हिस्सेदारी जो है वो खरीदी है 417 करोड़ में, और उन्होंने कहा है आगे भी वो हिस्सेदारी बढ़ाने की योजना रखेंगे पर वो 9.9 परसेंट से ज़्यादा नहीं बनाएंगे। Marico लिमिटेड, यहाँ पर सत्या न्यूट्रास्यूटिकल्स में लगभग 58 परसेंट हिस्से का अधिग्रहण के लिए उन्होंने करार किया है, लगभग 370 करोड़ के आसपास में खरीदा जाएगा। CDSL कंपनी जो है 9 करोड़ एक्टिव डीमैट रजिस्टर करने वाली पहली डिपॉजिटरी बन गई है। टीटीके हेल्थ केयर, इनका डीलिस्टिंग ऑफर जो है वो फेल होता हुआ दिखा है। और अंत में अगर आप बात करें मैट्रीमनी, यहाँ पर मद्रास हाईकोर्ट ने गूगल द्वारा कंपनी के ऐप को डीलिस्ट करने पर रोकने पर जो अंतरिम आदेश दिया है, मतलब कंपनी के राहत मिलती हुई दिखी है और अंतरिम अरेंजमेंट, इंटरिम अरेंजमेंट के तहत उनको जो है अपने इन ऐप परचेजेस की आय का चार परसेंट गूगल को देना।
चलिए, तो ये भी वो महत्वपूर्ण इन्फॉर्मेशन है जिस पर आपको रखनी है नजर। कंपनियों के नंबर्स जारी होंगे एंड ऑफ कोर्स खबरों के दम पर धुआंधार एक्शन भी देखने को मिलेगा।